नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है ड्रम स्टिक्स। आपको पता है कि ड्रम स्टिक्स मार्केट के अंदर इजीली अवेलेबल मिल जाती है, जिसको हम सहजना भी बोलते हैं, यानी एक सहजना एक पेड़ होता है, उसके ऊपर फल लगता है, उसको ड्रम स्टिक बोलते हैं, जैसे कि आप फोटो में देख रहे हैं। ये जो ड्रम स्टिक्स है ये मार्केट के अंदर इजीली अवेलेबल है। ये पक्षियों को देने से पक्षियों को क्या फ़ायदा होता है, मेरा मेन पर्पज़ है वीडियो का। आपको पता है कि सहजना का जो पेड़ होता है उसकी जो लीव्स होती हैं, उसके पत्ते होते हैं, उसके टहनियाँ होती हैं, उसके फ्लावर्स होते हैं, उसकी हर चीज़ जो है बर्ड्स के लिए उपयोगी होती है। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुए के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। इस पेड़ के अंदर इतनी क्वालिटीज़ होती हैं कि आप इसको देने से आपके बर्ड्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये आपकी बर्ड्स की इम्यूनिटी को अंदर से स्ट्रॉन्ग करता है। इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। ये कैल्शियम का एक बहुत अच्छा सोर्स होता है। तो सहजना या ड्रम स्टिक्स यदि आप अपने बर्ड्स को देते हो तो उनको होल लाइफ आप हेल्दी रख सकते हो और आपका बर्ड्स जीवन में कभी भी बीमार नहीं होगा, क्योंकि ये बर्ड्स की जो है इंटरनल इम्यूनिटी को अंदर से बढ़ाता है। इंटरनल इम्यूनिटी यदि आपकी बर्ड्स की मजबूत है तो आपके बर्ड्स के अंदर बीमारियों से लड़ने की जो है क्षमता बहुत ज़्यादा रहेगी। ड्रम स्टिक को जो है मोरिंगा ओलिफेरा, यानी ये इसका वैज्ञानिक नाम है, इस नाम से आप इसको सर्च कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसके क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं, बर्ड्स को देने से क्या आप इसको बेनिफिट कर सकते हो। देखिए, यदि आप अपने बर्ड्स को इसकी पत्तियाँ खाने को देते हो या जो ड्रम स्टिक्स हैं आप इसको चॉपिंग करके ऐसे बर्ड्स को खाने के लिए देते हो, सबसे ज़्यादा जो इसका जो गुण है आप ये कह सकते हो कि ये वजन को घटाने में सबसे ज़्यादा सहायक है। यानी जो ड्रम स्टिक है या मोरिंगा की जो लीव्स आती हैं उसको यदि आप अपने बर्ड्स को खाने को देते हो तो आपके बर्ड्स में कभी भी बॉडी में एक्सेस फैट नहीं बढ़ेगा। एक जो प्रॉब्लम होती है कि केज में रहते रहते आपके बर्ड्स बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, फैटी हो जाते हैं और ये कहीं ना कहीं उनकी ब्रीडिंग पावर सिस्टम को अफेक्ट करता है। यानी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम का जो एक मेन रीजंस होता है वो बॉडी में एक्सेस फैट हो जाता है। जो एक्सेस चर्बी होती है बर्ड्स के जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं उन पर जमा हो जाती है। और ये मोरिंगा लीव्स क्या करती हैं कि ये पक्षी की उस चर्बी को घटाने में मदद करती है, या बर्ड्स का जो एक्सेस फैट होता है ये आप अपने लव बर्ड्स को दे सकते हैं। जितने भी लव बर्ड्स होते हैं, बजरीगर हो, पैरेट्स हो, आपका मैकाऊ हो, कॉकाटेल हो, जितने भी लव बर्ड्स या पैराकीट्स की जो फैमिली है आप सभी को आप ये खाने में दे सकते हैं।
इसको देने से बर्ड्स एक्टिव रहेगा और जो एक्सेस फैट की जो प्रॉब्लम है, जो कि छोटे केज में रहने से अक्सर सभी बर्ड्स के साथ देखने को मिलती है, क्योंकि प्रॉपर एक्सरसाइज ना मिलने के कारण बर्ड्स प्रॉपर कंटिन्यूस 24 घंटे सीड्स ही खाता है। आपको पता है कि सीड्स में जो है एक्सेस फैट की परसेंटेज होती है, ज़्यादा होती है, तो उससे क्या है, बॉडी में एक्सरसाइज ना होने से फैट धीरे धीरे बॉडी में डिपॉजिट होना शुरू करता है और ये कहीं ना कहीं आपके बर्ड को जा करके लेथार्जिक कर देता है। यदि आप अपने बर्ड्स की diet में रेगुलर मोरिंगा लीव्स, ये पाउडर फॉर्म में भी आता है, आप मोरिंगा लीव्स के डायरेक्ट उसके पत्ते दे सकते हो या ड्रम स्टिक्स को डायरेक्ट आप चॉपिंग करके आप दे सकते हो। ये तीनों फॉर्म में जो है आप इस पेड़ की ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं आप इनको यदि अपने बर्ड्स को देते हो तो आपके बर्ड्स में कभी भी एक्सेस फैट्स की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब बात आती है कि इसमें को देने से और क्या-क्या फ़ायदा हमारे पक्षियों को होता है, कि हम क्यों दें कि हमारे बर्ड्स इससे खाने से हमेशा हेल्दी बने रहे। यदि आप अपने बर्ड्स को आप रेगुलरली देते हो तो मान के चले कि आप अपने बर्ड्स को कभी भी किसी मेडिकेशन की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे जो मेन फ़ायदा है इसको मोरिंगा लीव्स को देने का या ड्रम स्टिक्स को देने का, ये कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स है। यानी आप मार्केट के कितने भी मैन मेड प्रोडक्ट्स कैल्शियम, चाहे आप उसको लिक्विड फॉर्म में दे रहे हो या ब्लॉक्स फॉर्म में दे रहे हो, मोरिंगा लीव्स में उनसे जो है 17 टाइम्स मोर कैल्शियम होता है। यानी आप ये मान के चले कि बर्ड्स को यदि आपने कैल्शियम देना है और इसको देने से आपके बर्ड्स में कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं आएगी। और क्योंकि इसमें आप ये मान के 17 गुना ज़्यादा कैल्शियम है और दूसरी चीज़ों से, तो आप इसको प्रेफर कीजिए। बर्ड्स की हड्डियां मजबूत रहेंगी, उनके फैदर्स के कलर जो है एज सच ब्राइट रहेंगे, बिल्कुल फीके नहीं पड़ेंगे। तो कैल्शियम का सोर्स अधिक होने की वजह से हम इसको बर्ड्स की diet में देना सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। विटामिन ए आपने सुना होगा, विटामिन ए को देने से बर्ड्स के क्या क्या फ़ायदे होते हैं आपको पता है। विटामिन ए मेनली बर्ड्स की विजन्स के लिए, यानी जो बर्ड्स को देखने में कोई दिक्कत ना हो, बर्ड्स की व्यू हमेशा प्रॉपर रहे, वो विटामिन ए होता है। और विटामिन ए सबसे ज़्यादा हमें मान के चलते हैं कि कैरेट्स में होता है, गाजर में सबसे ज़्यादा विटामिन होता है। लेकिन मोरिंगा लीव्स में या जो ड्रम स्टिक्स होती है, इसका जो आप फ्रूट्स कह सकते हो, उसमें जो है कैरेट से भी नौ गुना ज़्यादा जो है विटामिन ए इसके अंदर होता है। इसलिए आपके बर्ड्स में कैल्शियम की पूर्ति और विटामिन ए की पूर्ति इनको देने से जो है पूर्ति हो जाती है। और जो विटामिन ए के जो बेनिफिट्स होते हैं जो बर्ड्स को मिलने चाहिए, वो इसको देने से ऑटोमेटिक बर्ड्स को मिल जाएंगे। बर्ड्स का इस विज़न हमेशा प्रॉपर सही रहेगा। विटामिन ए देने से और भी जो बर्ड्स के जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, बर्ड्स की रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, वो भी हमेशा हेल्दी बने रहेंगे। और क्योंकि विटामिन ए से ही और जो बॉडी के जो दूसरे वाइटल ऑर्गन्स हो उनमें भी हेल्प करता है उनको डाइजेस्ट करने में, तो इसलिए विटामिन ए का जो रोल होता है बॉडी में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए इसको देने से विटामिन ए की कमी आपके शरीर में नहीं होगी। या बर्ड्स में एक्सेस विटामिन जब जाएगा तो आपका बर्ड्स हमेशा हेल्दी बना रहेगा।
हमें अपने बर्ड्स को हमें पता है कि विटामिन सी भी हमेशा देना चाहिए। और विटामिन सी जो होता है हमेशा जितने जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, जैसे नींबू हो गया, संतरा हो गया, उसके जूस के अंदर विटामिन सी होता है। मोरिंगा लीव्स या ड्रम स्टिक्स को यदि आप अपने बर्ड्स को रेगुलर देते हो तो ये इसके अंदर ऑरेंज से भी यानी संतरे से भी चार गुना ज़्यादा जो है विटामिन सी होता है। यानी एक चीज़ के अंदर आप गुण देखिए कितने सारे हैं। यदि आप इस एक चीज़ को आप देते हो तो आपके बर्ड्स को क्या है, कैल्शियम मिलेगा, विटामिन ए मिलेगा और विटामिन सी मिलेगा, और आपके जो बर्ड्स में जो एक्सेस फैट है उसको भी रिड्यूस करने में काफ़ी हेल्प करेगी। इसलिए जो ड्रम स्टिक्स है या मोरिंगा लीव्स यदि आपने रेगुलर पैराकीट्स को खाने के लिए आप देते हो तो आपका बर्ड्स हमेशा हेल्दी बना रहेगा। और विटामिन सी बॉडी के फंक्शंस के लिए, बर्ड्स की इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, जो कि बर्ड्स के लिए, केज बर्ड्स के लिए जो कि अक्सर स्ट्रेस में रहते हैं, उनको विटामिन सी मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है एक्सेस स्ट्रेस की वजह से। और आपके इस मोरिंगा लीव्स को यदि आप रेगुलर अपने बर्ड्स को ऐसे चू करने के लिए देते हो या ड्रम स्टिक्स को खाने के देते हो तो उसको विटामिन सी हमेशा एक नेचुरल फॉर्म में आपके बर्ड्स को विटामिन सी मिलता रहेगा, जो कि बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है। और बर्ड्स की ऑल ओवर ग्रोथ के लिए ये कह सकते हो एक ऐसी चीज़ है कि आप कोई भी मेडिकेशन ना दें, आप अपनी बर्ड्स की diet में आप इसको रेगुलर यदि आप देंगे तो आप इसको डेली भी दे सकते हैं। इसको डेली देने से भी बर्ड्स को कोई नुकसान नहीं है। आप देखेंगे कि जो लोग अपने पैराकीट्स को, बजीगर को, कॉकटेल को या और जो लव बर्ड्स हैं, कन्यूर्स हैं या अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स हैं, उनको रेगुलर ड्रम स्टिक्स देते हैं रेगुलर चू करने के लिए या मोरिंगा लीव्स की पत्तियां देते हैं, तो आपके बर्ड्स कभी भी जीवन में बीमार नहीं पड़ेंगे। किसी भी प्रकार की डेफिशिएंसी आपके बर्ड्स में आपको कभी देखने को मिलेगी। उनकी इम्यूनिटी और दूसरे बर्ड्स के कंपैरिजन में हमेशा अप रहेगी और आपका बर्ड्स कभी भी जीवन में बीमार नहीं पड़ेगा। ये जो बर्ड्स की जो है अगर कोई इंजरी हो जाती है तो उसमें भी हीलिंग में काफ़ी हेल्प करता है। इसलिए मोरिंगा लीव्स अपने आप में एक रामबाण है, एक ऐसी औषधि है या एक ऐसा प्लांट्स है जो कि ईजिली आपके आसपास मिल जाएगा। बाकी आप फोटो के अंदर आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं मोरिंगा लीव्स, आप पेड़्स भी देख रहे हैं, ड्रम स्टिक्स भी देख रहे हैं। इन दोनों को देने से आपका बर्ड्स हमेशा हेल्दी बना रहेगा। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि बर्ड्स को, पैराकीट्स को मोरिंगा लीव्स या ड्रम स्टिक देने के क्या फ़ायदे हैं और इसको देने से बर्ड्स को क्या बेनिफिट करता है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।